वेल्कम टू अनदर अपिसोड ओफ दा मदर अंचन को आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक बड़ी ही क्विक रेसिपी जो हेल्थ से तो भनी हुई है लेकिन बनेगी बहुत जल्दी तो उसके लिए मैंने लिया है एक स्प्रेंग अनियन दो ये वाली मिर्चे सबसे पहले इसको थोड़ा सा धोकर काटती हूँ और साथ में मैं लूंगी थोड़े से स्वीट कॉर्ण जो की अल्रेडी वाश्ट है जोने से पहले इसका ये हिस्सा ऐसे निकालना है और जो भी इसमें ये उपर की लेयर है ये थोड़ी सी डैमेज होती है इसको निकाल देती हूँ जो एक्स्ट्रा होता है खराब हो रहा होता है वो अपने आप ही निकल जाता है जैसे हम उसको जरसा खीशते हैं तो अब इसके आगे से हलके हलके निकाल लेते हैं जो थोड़े ड्राय हो रहे हैं इन मिर्चों का भी ये हिस्सा थोड़ा सा निकाल लेंगे अब इन सब को वाश करते हूं जो स्प्रिंग अनियल में इसको खूब अच्छी तरह वाश करना चाहिए क्योंकि इसमें जो पत्ते हैं इसमें अंदर अंदर डस हो सकती है या यह सड़े हो सकते हैं तो उससे को फेक देना चाहिए इसका डंठल वाला हिस्सा और पत्ते सारे हम यूज़ कर सकते हैं तरह अंदर बिद्ट्ट अच्छी लाइए बद़ कोवड़े हम पत्ते समय हो पत्तव्शी में अभल्ट सुद्सलिप, भटस्सलिप, भटस्सलिबल झायं खायं अंच्छी इसकंट्ब्ट अब इन सब को पीस ना है अगर बहुत चोटा काट सकते हैं तो ठीक है वरना इनको पीस लेना ही अच्छा रहेगा इस तरीके से ये पिस गया है और अब इसको निकाल कर मैं इसको भी पीसूंगी लेकिन इसको आधा डालूंगी इतना सारा नहीं डालूंगी अब्साइण से भ श्यूवब्स टूरीके मारें ठीके पीसंगं अषब दीके लाद्साटन पॉंगे लेकिन तहात्ट को मेरते या काट hilarious यांटत नहीं तो आप मिक्स कर रही हूं खोड़ी सी सूजी और सूजी अंदाजे से कम जादा कर सकते हैं अभी वेजिटेवल्स का जो पल्क बनाया है मैंने वो कुछ ज्यादा ही लग रहा है तो थोड़ा सा ओट्स और डगते हैं स्प्रिंग अनियन भी थोड़ा आइज में लगता है काटने के बाद मुझे अभी लग रहा है तो अगर आप इसको बना रहे हों तो इस चीज के लिए प्रिपेर रहें कि अब इसमें जो यह लगा हूँ राए गया था इसी में थोड़ा पानी डालके इसमें डालूंगी क्योंकि अभी मैंने सूजी में डाली है ओट्स भी डाले तो वो बीड़ें तो सोख होंगे उसके लिए पानी थोड़ा से इसमें चाहिए थोड़े मसाले डालते हैं इसमें स्वाद के अनुसार नमक काली मिर्च थोड़ा सा जीरा डाल देते हैं साबुट जीरा डाल रही हूँ थोड़ी सी साबुट मेथी मिक्स करके थोड़ी देर के लिए इसको ढखकर रखना होगा ठकके छोड़ देंगे इसको सोकोने देंगे उसके बाद बनाते हैं इससे एक दिश अब यह देखो आप कितना फूल गया है एकड़ मिक्स हो गई है सारी चीजें एक साथ और अब मैंने इस पर गैस पर रखा है अब पास्टाइंग गैस को अन करेंगे और इस अब पास्टाइंग को हलका सा ग्रीज कर दूँगी ग्रीस करने के बाद थोड़ा सा हलका सा गरम हुआ है और अब मैं इसमें इसको भड़ूगी जो थोड़े से गोल कम लग रहे हैं उसके उपर बाद में भी इसको डाल के गोल गुल बनाया जा सकता है बाकी सब ठीक है अब इसको ढख देंगे करीब 10 मिनिट के लिए और गैस की फ्लेम एकदम स्लो जिस जिस में मैंने जैसे जैसे भरे थे तो वो जादा रंगव से भर गए हैं और जो यह वाले जैसे बाद में डाले से तो इन में रंग थोड़ा कमाया है और अपने टेस्ट के उपर है किसी किसी को क्रिस्पी चीजे पसंद है किसी को लाइट क्रिस्पी चीजे पसंद है तो उससाब से इनको पल्टा मार सकते हैं मैंने जो 10 मिनिट बताए हैं ऐसा नहीं है कि आपको पूरे 10 मिनिट रुखना है बीच में इसको खोल कर भी देख सकते हैं लेकिन इतना टाइम लगाना ही पड़ेगा क्योंकि हमने इसमें कच्छी सब्जियां भी मिक्स कियें वो अगर नहीं पगेंगी तो फिर खाने का मज़ा नहीं आएगा और यह मुमें चिपकेंगे और हेल्थवाइस भी अच्छे नहीं होंगे इनको मैंने सबको एक बार पलट दिया है और इसमें डाल दिया अब इसको फिर से पकने देते हैं यह देखो आप बिलकुल पक्के तयार हुए हैं इनको निकालते हैं बाकी जो मैंने बाद में डालें वो आप अगर देखो तो एक-एक साइट से थोड़ा थोड़ा उसमें कलर नहीं आए और किसी किसी में आगया है तो बाकी को सबको चक करना है जितना कलर जिसमें चाहिए वो मैंने आपको बता दिया वह आपके उपर है लेकिन मैं क्या करूंगी कि जो ये तीन खाली हुए हैं जब तक इन सबको मैं निकालूंगी पल्टूंगी तब तक मैं इसमें इनको भर देती हूँ बच्चे हुए मसाले को ताकि ये भी इसी हीट में साथ साथ पकते रहेंगे इस तरीके से हम अपना टाइम और समय सॉरी टाइम और समय तो एक ही बात होते हैं टाइम और अपना एलपीजी दोनों को बच्चा लेंगे या फिर जो बाकी के हैं इनको निकाल लेते हैं ये देखो आप अभी मौसम थोड़ा ठंडा है तो मैं हाथ से निकाल पा रहे हूं वरना इनको हाथ से निकालना जरूरी नहीं है किसी चीज से उठाकर निकाले तो ज्यादा सेफ रहेगा अब इनको थोड़ा सा पकने देते हैं आप देखो इनकी शकल ये देखो कितने अच्छे लग रहे हैं ये अप्पा स्टैंड काफी ज्यादा गरम था तो मैं इसके उपर अभी डाल रही हूं और अब बाकी के अप्पा फ्रेम जो हैं वो खाली पड़े हूँ है तो उन सबकी हीत भी इन ही को मिल रही है तो इसमें अभी अभी डालने में भलाई है ढ़कना जरूरी वरना सब्जियां कच्छी रह जाएंगी और ये अभी बहुत ज्यादा गरम है इनको अब मैं आपको टेस्ट करके दिखाती हूं अप्पे बनके तयार है और फिर चाय भी बनके तयार है अब इन अप्पों को इस चाय के साथ खाया जाएं तो ये हो जाएगा मेरा आज का डिनर डिनर में जरूरी नहीं होता है कि हमेशा रोटी सबजी दाल चावली खाये जाएं इस तरीके के खाना खाना भी बहुत हेल्दी होता है इसमें ओट्स हैं सूजी है जो हमें अच्छा सा कार्ब्स दे देगी और उससे हमारी भूब भी मिट जाएगी और साथ में हैं बहुत सारी सबजियां जो कि हम वैसे चाहें कम खाएं लेकिन इसमें पहाने से हम ज्यादा खा लेंगे तो एक टेस्ट करके बताती हूँ आपको ठंडा सा अपपा पहले आप इसकी शकल देखो अंदर से यह देखो आप ऐसा है यह पग गया एक दम सारी चीजें इसमें अगर आप चाहो तो जो बड़ी बड़ी रह गी वो नजर है दी जैसे कि स्वीट कॉन कि बाहर की लेएर काफी अच्छी मोटी सी क्रिस्पी हो गई है और अंदर एक दम सॉफ्ट सॉफ्ट लेकिन पका हुआ है आप इसमें कठा हो गया है पका हुआ है एक डम कच्छापन बिल्कुल नहीं है और एक दम लिमेटिड डाले वो भी ऑलिव आप चाहो तो कोई भी डाले आप चाहो तो जितने मर्जी डालो तो और भी ज्यादा टेस्टी बनेगा लेकिन इसका स्वाद जो मैंने इसमें सब्जीया डाली है वो तभी आएगा जब मसाले इसमें कम डाले जाएंगे डिपेंड करता जैसे आलू डालेंगे तो आलू को मसाले ज्यादा बच्चों को लंच्पक्स में भी दे सकते हैं और मेरे घर में अभी काम चल रहा है जिसके अपडेट आप समय समय पर मेरे साथ देख रहे हैं ज्यादा काम नहीं रह गया बहुत थोड़ा काम है अब मेरा अपना सफाई करने का काम है क्योंकि मेरे पास कोई मेड नहीं है औ इतना काम करूंगी और वैसे भी मेरा घर सारा अभी ढखा हुआ है सारा समान कवर्ड है तो मुझे कोई प्रॉब्लम है नहीं तो अब दिखाते हूं आपको कुछ ऐसी तैयारी जो मैं जाने के लिए करने वाली हूं क्योंकि मैं अब एक दो दिन में वापिस चली जाओंगी और फिर आपको दिखाओंगी वहां के बहुत सारी वीडियो सो चली मेरे साथ कीजिए मेरे जाने की तैयारी भासकर ने मुझसे कुछ ये समान मंगवाया है इसमें बैटरी है उसको मैं निकाल दूंगी क्योंकि फ्लाइट में जब जा रहे हो तो वो अलग करके लेके जान ये निंटेंडो वी का कुछ समान है उसका ये मंगाया है ये कुछ बुक्स मंगाई है उसने और उसका ये भी कोई इलेक्रोनिक्स का आइटम है ये एक पैक मंगाया है तो अब मैं देखूंगी कि उसका ये निंटेंडो वी ये पैकेट ये पैकेट उसकी बुक्स उसका ये सब समान मेरे इस ओवर लोड़ेड बैग में किस तरीके से आएगा देखती हूँ कुछ इसमें से अपना समान निकल दूँगी और उसका डाल दूँगी क्योंकि उसने बड़ी उमीद से मुझसे समान मंगवाया है तो मेरी पूरी कोशिश होगी कि मैं उसका समान ले जाओं अब चलते हैं अपनी रेसिपी को खाने की तरफ अगर वीडियो पसंद आएगी तो लाइक ज़रूर कर दीजे शेयर कीजे फिर मिलती हूँ अगली वीडियो में तब तक के लिए थैंक्यू मेरी मुच्छ फॉर वाचिंग और बाइब बाइब स्वाज है